टाइप ट्वेल्व देखिए इसमें इसको किस प्रकार बनाते हैं। इसमें देखना ये लिखा है छः दशमलव तीन दो गुणा पाँच छः प्लस छः दशमलव तीन दो गुणा तीन चार। यहाँ पर देखिए इसमें क्या है, ऊपर में एक जैसे कॉमन है, तो जो कॉमन है उसको क्या करना है आपको, उभयनिष्ठ निकाल लेना, मतलब कॉमन निकाल लेना है जो एक जैसे उसको। तो ये six point three two common निकल गया, क्या बचा इसमें छप्पन, और यहाँ क्या बचा चौंतीस। नीचे में फार्मूला बने कौन सा, मान लेते हैं हम इसको ए, ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर। तो ये फार्मूला होता है याद रखना, A square minus B square बराबर होता है ए प्लस बी और होता है ए माइनस बी कोष्टक में। तो यहाँ पर क्या करना है, जो ये सात दशमलव छः छः है उसको ए मान लेना और एक दशमलव तीन चार को क्या मान लेना, बी। तो उस हिसाब से क्या हो जाएगा, या बात समझ में नहीं आए तो सीधा इसको एक बार जोड़ देना और एक बार घटा देना। तो क्या हो जाएगा, सात दशमलव छः छः प्लस एक दशमलव तीन चार, फिर इसी को एक बार घटा देना, सात दशमलव छः छः माइनस एक दशमलव तीन चार। क्लियर हुआ? एक बार इसको क्या करना है, जोड़ना है और एक बार क्या करना है, घटाना है। तो यहाँ से हो जाएगा छः दशमलव तीन दो, यहाँ कितना है देखिए, इसको जोड़ेंगे छप्पन चार साठ और तीस नब्बे हो जाएगा बटा, यहाँ से क्या हो जाएगा, इसको जोड़ेंगे सात दशमलव छः छः एक दशमलव तीन चार, इसको जोड़ के देखते हैं तो ये हो गया सात दशमलव छः छः एक दशमलव तीन चार, तो छः चार दस, छः तीन नौ एक दस और सात और दो नौ, तो नौ दशमलव शून्य शून्य, तो केवल इसको क्या लिख देते हैं नौ। ठीक है, दशमलव के बाद शून्य को नहीं लिखते। अब इसको घटाएंगे, सात दशमलव छः छः में किसको घटाएंगे, एक दशमलव तीन चार, यहाँ पर जोड़े थे यहाँ घटाएंगे, छः में से चार गया दो, छः में से तीन गया तीन, सात में से एक गया छः, कितना बचा छः दशमलव तीन दो। तो ध्यान से देखना, ये छः दशमलव तीन दो और छः दशमलव तीन दो क्या हो गया, कट गया, ऊपर में क्या बचा नब्बे और नीचे में क्या बचा नौ, तो नौ दहम कितना हो जाएगा नब्बे, तो इसका उत्तर कितना आया दस। इस सवाल को देखिए, सेम है zero point five three eight और zero point five three eight, तो एक जैसे है तो इसको क्या हम ऐसे लिख सकते हैं शून्य दशमलव पाँच तीन आठ पूरे घात दो, क्योंकि एक जैसे है। सेम वैसे ही इसको देखिए शून्य दशमलव चार छः दो गुणा शून्य दशमलव चार छः दो, तो इसको भी क्या लिख सकते हैं शून्य दशमलव चार छः दो पूरे घात क्या लिख सकते हैं दो। नीचे को वैसे ही लिख देना वन माइनस शून्य दशमलव नौ दो चार, तो इसको तभी वैसे ही करते हैं एक माइनस शून्य दशमलव नौ दो चार।
अब फिर वही बताया, पहले का वर्ग माइनस दूसरे का वर्ग होता है तो A plus B A minus B, या जब भी ऐसा स्क्वायर रहे क्या करना है, एक बार जोड़ना है और एक बार घटाना है। तो शून्य दशमलव पाँच तीन आठ प्लस शून्य दशमलव चार छः दो, फिर लिखना है शून्य दशमलव पाँच तीन आठ माइनस शून्य दशमलव चार छः दो। क्लियर हुआ? एक बार जोड़ना है और एक बार घटाना है। अब नीचे क्या करना है, नीचे में एक में इसको घटाना है, याद रखना इसको हमको घटाना है। तो यहाँ से ये हो जाएगा, देखिए एक से घटाएंगे तो ये एक दशमलव करके आप शून्य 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 ऐसा लिख सकते हैं और शून्य दशमलव नौ दो चार इसको घटा रहे हैं। क्लियर है? तो यहाँ से देखिए दस में से चार गया छः और दस में से तीन गया सात, दस में से दस गया जीरो और एक में से एक गया जीरो, तो शून्य दशमलव शून्य सात छः। इस प्रकार आपको क्या करना है, इसको घटाना है। तो यह आया शून्य दशमलव शून्य सात छः। अब ऊपर को जोड़ते हैं तो ऊपर को जोड़ेंगे तो देखिए शून्य दशमलव पाँच तीन आठ, आप इसको जोड़ के देखिएगा, ये हो जाएगा आठ और दो दस, और ये हो जाएगा छः एक सात, सात तीन दस, एक चार एक पाँच, पाँच पाँच दस, तो एक इधर आ जाएगा तो एक दशमलव शून्य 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 ऐसा आएगा। फिर इसको इसको घटाना पड़ेगा तो ये हो जाएगा आठ में से दो गया छः और तेरह में से छः गया सात और पाँच में से पाँच गया जीरो, तो ये शून्य दशमलव शून्य सात छः आएगा। तो ये बटे में है शून्य दशमलव शून्य सात छः, ठीक है। इसको घटाते बन जाएगा आपको, ठीक इसी प्रकार घटा लेना। तो यहाँ देखिए ये दोनों क्या हो गया, कट गया, तो इसका उत्तर एक दशमलव शून्य शून्य शून्य। तो एक के बाद अगर दशमलव बाद शून्य तो उसका महत्व नहीं होता, तो एक क्या हो जाएगा, इसका उत्तर हो जाएगा। ये अगला सवाल देखिए, शून्य दशमलव छः पूरे घात चार है माइनस शून्य दशमलव पाँच पूरे घात चार है। देखिए ये नीचे वाला प्लस में है, तो प्लस में है तो आपको फार्मूला नहीं लगाना है, अगर बीच वाला माइनस में रहता तो उसको एक बार जोड़ते एक बार घटाते हैं। देखिए चार को हम क्या कर सकते हैं, शून्य दशमलव छः चार को क्या हम ऐसे दो और ये पूरे घात दो ऐसा कर सकते हैं, दो दूनी चार। फिर देखिए शून्य दशमलव पाँच ये दो हो गया और इसको दो, दो दूनी चार, ऐसा हम कर सकते हैं। अब नीचे कुछ नहीं करना है आपको, नीचे क्या है प्लस वाला है, प्लस रहता है तो फार्मूला नहीं बनता है, माइनस रहता है तब फार्मूला बनता है, ठीक है, इसको याद रखना है। तो नीचे कुछ नहीं करना। अब ऊपर वाला फार्मूला बन गया, देखिए इतना को अगर हम बंद कर देंगे तो इसको अगर ए मानेंगे तो क्या हो जाएगा ये, अगर हम शून्य शून्य छः घात दो इसको ए माने तो ए की घात दो और ये क्या बन जाएगा बी की घात दो। तो अब क्या करना है, इसको एक बार जोड़ना है और इसको एक बार क्या करना है, घटाना है। कहने का मतलब क्या करना है आपको, इतना को ए मान लेना है कि इसको, इसको क्या मान लेना है ए और इसको क्या मान लेना है बी। तो एक बार जोड़ना है और एक बार घटाना है, तो ये हो जाएगा शून्य दशमलव छः पूरे घात दो लिखना अब, हाँ, प्लस शून्य दशमलव पाँच पूरे घात दो।
फिर क्या करना, शून्य दशमलव छः पूरे घात दो माइनस शून्य दशमलव पाँच पूरे घात दो बटा नीचे को तो पूरा छाप देना, वैसे कुछ नहीं करना है। शून्य दशमलव छः पूरे घात दो, शून्य दशमलव पाँच पूरे घात दो। क्लियर हुआ? यहाँ पर घात दो घात दो क्यों आया? क्योंकि यहाँ ऑलरेडी है, इतना को हम नहीं माना है पूरा, तो इसीलिए क्या हो जाएगा, इसको ए माने तो A plus B A minus B. तो यहाँ से देखिए ये वाला, इसको देखिए ये एक जैसे, ये प्लस है, ये भी प्लस है, तो ये और ये क्या हो जाएगा, कट जाएगा। तो क्या बच गया, शून्य दशमलव छः पूरे घात दो माइनस शून्य दशमलव पाँच पूरे घात दो। अब देखिए फिर से क्या आ गया, ये माइनस आ गया, तो जब भी माइनस आता है तो हम क्या इसमें फार्मूला लगा, फिर इसको एक बार जोड़ देना और एक बार घटा देना, तो शून्य दशमलव छः प्लस शून्य दशमलव पाँच और क्या हो जाएगा, शून्य दशमलव छः माइनस शून्य दशमलव पाँच। एक बार जोड़ना और घटाने वाला नियम कब लगेगा, जब ऐसे वर्ग में रहेगा और बीच में माइनस रहेगा। अब जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा छः पाँच ग्यारह, मतलब होगा एक दशमलव एक, और इसको घटाएंगे तो छः में से पाँच गया एक, तो शून्य दशमलव एक आएगा, इसको घटाएंगे तो। ठीक है, आसानी से घटा सकते हैं, शून्य दशमलव छः, शून्य दशमलव पाँच, छः में से पाँच गए एक, शून्य दशमलव एक। ठीक है, तो यहाँ से देखिए इसको गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा, ग्यारह एकम ग्यारह, ये हो जाएगा। देखिए ग्यारह एकम ग्यारह हो गया। अब देखिए यहाँ से एक संख्या के बाद दशमलव, यहाँ एक संख्या के बाद दशमलव, तो एक और एक दो, तो एक और एक दो संख्या के बाद क्या लगाना है, दशमलव। तो शून्य दशमलव एक एक क्या है इसका आंसर है।